What's up guys, welcome back to my channel. मेरा चैनल पूरा भर गया है, कमेंट सेक्शन पूरा का पूरा। भैया आठ सौ से पांच सौ आए हो जाएगा, छह सौ आए हो जाएगा, साढ़े छह सौ आए हो जाएगा। मतलब अगर आप मेरी प्रीवियस वीडियोस की कमेंट सेक्शन को चेक करोगे तो वो पूरा इस बात से भरा हुआ है कि भैया DELHI UNIVERSITY में एडमिशन के लिए कितने मार्क्स पे कौन सा कैंपस, कौन सा कॉलेज मिलेगा, क्या Safe score है। तो उसी को लेकर मैं वीडियो लेकर आ गया हूं। सारा डिटेल में बताऊंगा, लास्ट ईयर का क्या हिसाब था वो भी बताऊंगा और इस ईयर क्या हिसाब बैठ सकता है वो भी बताऊंगा। तो टेंशन किस चीज की मत लेना। अगर चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाओ ताकि कुछ भी आप लोग मिस ना करो। बहुत सी इंपॉर्टेंट अपडेट, जैसे अभी मैंने कल वीडियो डाली थी which was very important. Delhi University का पूरा एडमिशन प्रोसेस मैंने समझाया है, phase one, phase two, phase three सब कैसे करना है मैंने बताया है, क्या क्या होना है सब सिखाया। तो लिंक डाल रहा हूं कमेंट बॉक्स में, पहले उसको चेकआउट कर लो। अब आओ कट ऑफ की बात कर लेते हैं। पहले प्रीवियस की बात कर लें तो जहां तक बात इंग्लिश की करते हैं, पहले तो दो सौ में से दो सौ ही आते थे। मतलब क्लियरली कोई भी बात मैं छुपा के दबा के नहीं बोलूंगा कि पहले तो ये था कि अगर पच्चीस लाख बच्चों ने दिया है ना, मतलब पच्चीस लाख बच्चे नहीं, पच्चीस लाख कॉम्बिनेशंस में इंग्लिश आया ना मान लो, तो बीस लाख कॉम्बिनेशंस के फुल ही आते थे। Because all over India दस से पंद्रह लाख बच्चे दे देते हैं इंग्लिश का एग्जाम, बीस लाख बच्चे दे देते हैं, तो लगभग ज्यादातर बच्चों का इंग्लिश में फुल ही आता था because दो सौ में दो सौ आना बहुत ईजी था, बेसिक ग्रामर आती थी। बट इस साल ऐसा नहीं होगा, पहली बात तो ये गई। दूसरी बात जनरल टेस्ट ही कर लेते हैं। तो जनरल टेस्ट में क्या हिसाब था ना कि बहुत ईजी तो कभी नहीं आता था, बट हाँ ऐसा था कि अगर दो सौ पचास में से मैं दो सौ दस ले आया तो मेरी हंड्रेड परसेंट आ जाएगी, दो सौ बीस नंबर ले आया, जैसे कि मेरी दो सौ बारह नंबर आए थे तो मेरी अट्ठानवे पॉइंट समथिंग परसेंट आई थी, जो कि चालीस नंबर मेरे कट गए, बट स्टिल मैं टॉपर्स में से हूं, है ना। तो ये था। बट इस साल वो और गिरेगा because पहले के मुकाबले टफ था, मैंने खुद देखा, it was tough. Maths की, फिजिक्स की बात करें, सॉल्व करने वाले पेपर तो सीवीटी ज्यादा टफ कोई बना ही नहीं सकता। It was actually very very tough. और पैंतालीस मिनट में एक घंटे में होने के पेपर तो नहीं थे। कोई फिजिक्स कैसे कर लेगा चालीस मिनट में इतने लेंथी और टफ क्वेश्चंस, और मैथ्स कैसे हो जाएगा चालीस मिनट में करने का पेपर नहीं था, वो भी ओ एम आर पे पंद्रह मिनट तो वो खाता टिक मारने में। तो मैथ्स और फिजिक्स की कट ऑफ पहले भी हाई रहती थी, मतलब मैथ्स में तो ये है कि अगर आप दो सौ में से एक सौ चालीस ले आए आपकी हंड्रेड परसेंट आ जाएगी, इतनी कम कट ऑफ होती थी मैथ्स की। बट इस साल वो और गिरेगी, हो सकता है आपके एक सौ बीस या एक सौ दस नंबर पे, यानी फिफ्टी परसेंट मार्क्स पे ही हंड्रेड परसेंट बन जाए, आप ही टॉपर हो जाओ। फिजिक्स में भी यही होगा, पहले एक सौ सत्तर जाते थे बच्चे, एक सौ सेवेंटी, एक सौ सेवेंटी फाइव जाते थे, बट इस साल नहीं जा पाएंगे because बहुत लेंथी। हाँ इक्का दुक्की जाएंगे तभी तो हंड्रेड परसेंट उन्हीं की आती है, इक्का दुक्की जाएंगे, बट मेजोरिटी इस बार मेरे हिसाब से रहेगी एक सौ पचास। तो Safe score की चलो बात करते हैं। इंग्लिश का Safe score इस बार रहने वाला है, जो कि लास्ट ईयर तक Safe score वाज दो सौ, तो इस बार गिर के एक सौ अस्सी आ जाएगा आराम से। एक सौ सेवेंटी में अगर आपके बन रहे हैं इंग्लिश में, आपने अच्छा किया, आपने बहुत अच्छा किया, आप टेंशन मत लो, एक सौ seventy is a good score इस साल के हिसाब से, नेगेटिव काटने के बाद। और जनरल टेस्ट की बात कर लें तो पहले तो दो सौ दस पे आपके दो सौ बीस पे हंड्रेड परसेंट बन रही थी, तो दो सौ वाज अ Safe score, इससे ऊपर अगर लाए तो अच्छे हैं। इस साल वो गिर जाएगा, इस साल एक सौ पैंसठ, एक सौ one seventy five is a safe score. इतने अगर आप ला रहे हो तो आपको अच्छे से अच्छे कॉलेज में आपका पसंदीदा कोर्स मिल जाएगा। one seventy is a safe score या वन सिक्सटी भी is a good score, है ना। बात करते हैं मैथ्स की, मैंने बताया अभी जस्ट कि पिछले साल तक तो एक सौ चालीस वाला भी हंड्रेड परसेंट में बैठ रहा था, बट इस साल इतना भी नहीं आएगा। इस साल एक सौ पंद्रह, एक सौ दस, सौ क्रॉस कर रहे हो, मतलब बेसिकली अगर आप मैथ्स में दो सौ में से सौ क्रॉस कर रहे हो, आपने बहुत अच्छा किया बेटा। एक सौ पांच नंबर भी लाओगे ना, एक सौ दो नंबर भी लाओगे, तभी पचानवे परसेंटाइल बनेगी। लिखवा लो मैथ्स वालों, घबराओ मत। पूरा पीवाईक्यू एनालिसिस किया है, दो साल का कट ऑफ देखा है, इस साल का पेपर देखा है। मैं खुद मैथ का स्टूडेंट हूं, मुझे पता है कि किस तरह का पेपर आता है। मैंने पूरा एनालिसिस दिया, मैंने दो साल पेपर दिया, तो मैं जानता हूं इस बार का it was actually lengthy. Plus seeing a thing in reminder, मतलब इन कंसिडरेशन कि पेपर देते वक्त जो माहौल दिया गया वो बड़ा गंदा था, तो ये भी कंसिडर करना पड़ेगा ना, जो कंसिडरेशन सबको मिलने वाली है। तो आपका कट ऑफ इस बार सौ भी अगर आप ला रहे हो, दो सौ में से सौ भी आपके आ रहे हैं, एक सौ पांच भी आ रहे हैं, आप अच्छा लेके आए हो। फिजिक्स की बात कर लेते हैं, सब्जेक्ट वाइज हम ऐसे बात करें तो टफ टफ वाले, बाकी हम ओवरऑल फिर बात करेंगे। फिजिक्स की अगर हम बात कर लें बेटा तो वो भी टफ आया था, तो लास्ट ईयर तक एक सौ सत्तर वाज Safe score, but इस बार वो गिर के डेढ़ सौ पे आ जाएगा। एक सौ पचास भी अगर आपके फिजिक्स में बन रहा है, आप बहुत अच्छे नंबर लाए हो, बहुत अच्छे लाए हो, निस्संदेह बहुत अच्छे नंबर है। बच्चों के सौ नंबर भी नहीं क्रॉस होते फिजिक्स में, ये हाल होता है। तो अगर आप फिजिक्स में डेढ़ सौ नंबर तक पास जा रहे हो, एक सौ तीस चालीस भी लाए हो तो आप अच्छे नंबर लाए हो, don't worry. अब बाकी सब्जेक्ट्स की बात करते हैं, कॉमर्स के सब्जेक्ट्स उतने टफ नहीं थे। अकाउंट्स का मैंने पेपर देखा, it was not very tough बच्चों, हो सकता था, मतलब अगर अच्छे से पढ़ के गए हो तो it was not very tough, क्योंकि मैं खुद भी कॉमर्स से तो मैं ज्यादा समझ सकता हूं। तो कॉमर्स में अगर आपके छह सौ नंबर की बात करें, आपने तीनों सब्जेक्ट दिए ना, हर सब्जेक्ट में अगर आप एक सौ पचहत्तर नहीं क्रॉस कर रहे हो तो फिर ठीक नहीं है। तो एक सौ सत्तर प्लस तो Safe score रहेगा, क्योंकि सेफ मतलब जिसमें आपको DELHI UNIVERSITY में एडमिशन हो ही जाए, that is safe ना। तो अगर आपके छह सौ में से अकाउंट्स, बिजनेस, इको, तीन सब्जेक्ट आपके तीन डोमेन है, छह सौ में से अगर आप पाँच सौ बीस क्रॉस नहीं कर रहे हो तो आप गलत कर बैठे हो, मतलब आपको पाँच सौ बीस क्रॉस करना पड़ेगा। आप हर सब्जेक्ट में बीस या पच्चीस नंबर ही गवा सकते हो, ज्यादा नहीं गवा सकते, because it was not very tough, tough नहीं कह सकते उसको। तो ये आपका रहेगा कॉमर्स का। आर्ट्स वाला पेपर भी इजी था, मैंने बहुत से बच्चों से बात करी, उन्होंने बोला भैया थ्योरी ही था तो हमारा तो हो सकता था। तो आर्ट्स की टॉप हर बार की तरह आसमान छुएगी, आठ सौ में से आपके कम से कम इंग्लिश की वजह से तीस चालीस नंबर गिरेंगे, तो आपका साढ़े सात सौ आपका होना चाहिए, सेवन फिफ्टी आपका आठ सौ में से होना चाहिए। आर्ट्स वालों का थोड़ा सा कट ऑफ हाई रहता है, बट स्टिल अगर आपको सेवन ट्वेंटी प्लस में भी हो तो आप Safe score पे हो। सेफ क्या है, एट हंड्रेड में से सेवन ट्वेंटी प्लस। साइंस में केमिस्ट्री बायो की बात की जाए तो लास्ट ईयर कट ऑफ थोड़ा one eighty five one ninety रहता था केमिस्ट्री का, वन नाइंटी रहता नाइंटी फाइव, इस साल थोड़ा सा गिरेगा, one seventy five one eighty आ जाएगा। तो स्टिल साइंस वालों की बात की जाए तो उनकी भी अगर तीनों सब्जेक्ट की बात की जाए, पीसी पीसीएम की या पीसीबी की, अगर पीसीबी है तो आपका पचास वहां और ऐसे पचास मान लो, छह सौ में से पाँच सौ तो आपके आने चाहिए, तभी वो सेफ माना जाएगा। आप एकदम Safe score पे हो। फोर फिफ्टी प्लस है तब भी आप अच्छे स्कोर पे, यार इन अ गुड कंडीशन आपको अच्छा कॉलेज मिल जाएगा। नॉर्थ कैंपस का श्योरिटी नहीं मिल सकती, बट हाँ मिल जाएगा साइंस की बात की जाए तो। ये थे बच्चों स्ट्रीम वाइज सब्जेक्ट वाइज क्या सिनेरियो इस साल बैठा है, किस तरीके से इस साल कट ऑफ में फर्क आया, मैंने आपको सब समझा दिया। बाकी पूरा एडमिशन प्रोसेस DELHI UNIVERSITY के जाके समझ लो, मेरी वीडियो देख लो, कोई डाउट आपका नहीं बचेगा। एंड ये Safe score थे, ज्यादा परेशान मत हो, इससे हल्के कम भी है तो नॉर्थ कैंपस नहीं मिलेगा, बहुत से कैंपस और मिलेंगे आपको। कैसे प्रेफरेंस अरेंज करते हो आप, इस पे पूरा डिपेंड करता है। प्रेफरेंस कैसे बनानी है मैं बताऊंगा, मैं सिखाऊंगा प्रेफरेंस को लेकर। Csas portal कैसे भरना है मैं सिखाऊंगा। सीट एलोकेशन के प्रोसेस में एक्सेप्टेंस कैसे करते हैं, अपग्रेड कैसे करते हैं, अच्छी सीट के लिए कैसे मांग जाती है, सब मैं सिखाऊंगा। हर एक चीज पूरे स्टेप में DELHI UNIVERSITY में आपको सिखाऊंगा।
तो कोई भी अगर डाउट हो तो कमेंट करना, पूछना, मैं अगली वीडियो में उसको भी एड्रेस कर दूंगा। जैसे आपके कट ऑफ वाले डाउट को मैंने एड्रेस कर दिया, I hope मैंने सबको बताया है कि ये नंबर आपके आ रहे हैं तो उस हिसाब से आप सेफ हो। इसके नीचे भी है तो आप थोड़ा सा नॉर्थ कैंपस से दूर हो, आपको छोटे छोटे मतलब छोटे नहीं, साउथ कैंपस के कॉलेजेस मिल जाएंगे, ऑफ कैंपस मिल जाएगा, बाहर नहीं हो रेस से। अभी रेस से बाहर कोई नहीं हुआ, सब रेस में। कट ऑफ देखते हैं क्या आएगा। ओके गाइस, और कोई इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको चाहिए हो तो बताना, मैं कमेंट कमेंट में बताना, मैं देखकर डाल दूंगा। प्रोसेस जरूर देख लेना, कमेंट बॉक्स में लिंक डाल दिया। All the best for your results.